Hello students, let's see the question, so the question says which of the following is not a double displacement reaction, not में गौर करे और double displacement reaction को थोड़ा सा समझ ले, double displacement reaction basically क्या होता है in a nut cell, ये exchange of iron इस हिसाफ से समझ सकते है, एक example दे देते है, AB plus CD से अगर हम double displacement reaction के बारे में कहें, तो हमें मिलेंगे AD plus CB, basically यहाँ पर जो cation and anion है उसके exchange हो रहा है, तो यहाँ जो देगे options है, option में हम देख लेते हैं कि ऐसा कहां हो रहा है और कहां नहीं हो रहा है, तो चलो एक एक करके options को देखते हैं, देखो, potassium hydroxy के साथ reaction हो रहा है, phosphoric acid का, और बन रहे है potassium phosphate and water, तो water को अगर हम तोड़ते हैं तो OH था पहले, वो potassium के साथ जुरा हुआ था, अभी वो water में क्या है, hydrogen के साथ जुरा हुआ है, और hydrogen के साथ जुरे हुए यह जो phosphate and anion है, अभी वो product में क्या है, potassium के साथ जुरे हुए है, तो यहाँ भी exchange हुआ है, cation and anion का, यानि यह double displacement reaction है, tick mark कर लेते हैं, next में आ जाते है, copper sulf reaction करे रहे है, hydrogen sulfide के साथ, और बना रहे है copper sulfide and sulfuric acid, तो यहाँ भी आप देख सकते हो, यह जो sulfide anion है, पहले copper के साथ जुरा हुआ था, अभी वो hydrogen के साथ जुरा हुआ है, यह जो sulfide anion है, वो पहले hydrogen के साथ जुरा हुआ था, अभी वो copper के साथ जुरा हुआ है, तो यह भी double डबल डिस्प्राइश्मेंट रियाक्षिन है, कैटाइन अनान का एक्स्रेंज यहां भी हो रहा है. निक्स्ट में आ जाते हैं, निक्स्ट थोड़ असा क्रिटिकल है, समझते हैं इसको. sodium bicarbonate के साथ hydrogen chloride का reaction हो रहा है तो पहले इसको लिख लेते है sodium bicarbonate उसके साथ hydrogen chloride अगर ये double displacement reaction होता तो क्या होना चाहिए था देखो initial और होना चाहिए था H2CO3 यानि carbonic acid लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हो कि initial match तो कर रहा है लेकिन H2O and CO2 है तो ये क्या चीज़ है देखो ये जो carbonic acid है ना ये बहुत stable नहीं है ये टूट जाएगा और किस में टूटेगा H2O and CO2 में तो ये जो product है H2O and CO2 basically ये एक double displacement reaction से ही आए होए है तो यहाँ भी tick mark कर लेते हैं last में आ जाते हैं ये है nitrogen ये है hydrogen जहां से हमें ammonia मिल रहा है और आप यहाँ देख सकते हो कि more than one reactants है जहां से हमें एक single product मिल रहा है तो ये जो example है D में दिएगे option में जो example है वो basically combination reaction का है ये double displacement reaction नहीं है यहाँ पे कोई भी katan and anan का exchange नहीं हो रहा है तो D is your answer I hope ये समझने में आपको कोई difficulty नहीं है Thank you so much